Hey guys, welcome to Tech Program Mind. आज की वीडियो में एक और internship का देखने वाले हैं जो कि McKinsey Digital की तरफ से आ रही है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक बताने वाला हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन कौन से अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। और इसके अप्लाई का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप सिंपली लिंक पे क्लिक करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनियों के लिंक मिलेंगे, आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा उनके लिए भी अप्लाई करेगा। अभी भी काफी लिंक एक्टिव है। तो अब बात करते हैं internship के बारे में। तो internship McKinsey Digital की ऑफिशियल वेबसाइट पर उसकी चेकआउट कर लीजिएगा, लिंक आपको मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो McKinsey Digital कंपनी हायर कर दी है इंटर्न को, वो भी सिक्स मंथ के लिए। मतलब जो आपकी internship होने वाली है सिक्स मंथ की होने वाली है। जो आपकी internship की लोकेशन है वो बेंगलुरु होने वाली है। ये वर्क फ्रॉम होम internship नहीं है। अगर आपको internship मिलती है तो आपको बेंगलुरु जाना पड़ेगा, जो कि उन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। बेंगलुरु लोकेशन के लिए वाली internship होने वाली है। बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में कि कौन कौन से अप्लाई कर सकता है, तो उन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। आप करेंटली थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो, आप बी बी टेक परस्यू कर रहे हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यानी कि आप 22 बैच के हो, आपने बी बी टेक करा है किसी ब्रांच से, like civil, mechanical, computer science, electrical, mechanical, आपने किसी ब्रांच से करा हो तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एंड इसके लिए आपकी इंग्लिश काफी अच्छी होनी चाहिए, जो कि उन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। आपकी रिटन एंड वर्बल दोनों ही काफी अच्छा होना चाहिए और आप इसके लिए अप्लाई करने वाले हो। एंड आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल भी काफी अच्छी होनी चाहिए and quantitative and analytical both problem solving skill आपकी काफी अच्छी होनी चाहिए। एंड यहाँ परसेंटेज से कोई क्राइटेरिया मेंशन नहीं करा हुआ है। अगर आपका टेंथ में सिक्सटी परसेंट से कम है, ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट से कम है तो भी आप इसके एलिजिबल हो, आप इसके अप्लाई कर सकते हो। लेकिन आपने बी बी टेक कराओ, आप करेंटली थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो तो ही आप इसके लिए एलिजिबल हो पाओगे। तो I hope आपको क्वालिफिकेशन समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं आपको जॉब के रोल के बारे में। आपको जॉब मिलती है, आपको internship मिलती है McKinsey में, आपको काम क्या करना पड़ेगा, इन्होंने वो भी मेंशन करा हुआ है। इन्होंने यहाँ मेंशन करा हुआ है आपकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। पहले मैं आपको बता दूं कि पहले आपको ट्रेनिंग मिलने वाली है। अगर आपको सिलेक्शन होता है McKinsey में तो आपको ट्रेनिंग मिलेगी, ट्रेनिंग के बाद आपको काम असाइन होने वाला है। इन्होंने मेंशन भी करा हुआ है, पहले आपको ट्रेनिंग मिलेगी, ट्रेनिंग के बाद आपको काम मिलेगा। अगर आपको internship मिलती है McKinsey में तो आपको टीम में काम करना पड़ेगा, जो फुल स्टैक इंजीनियर की टीम होगी आपको उसके साथ वर्क करना पड़ेगा, आपको प्रोडक्ट डेवलपमेंट में काम करना पड़ेगा, आपको ऑटोमेशन टेस्टिंग भी मिल सकती है एंड आपको क्लाउड पर भी काम करने को मिल सकता है। लेकिन आपको जो भी काम करने को मिलेगा internship में, पहले आपको उसके ऊपर ट्रेनिंग मिलेगी, ट्रेनिंग के बाद ट्रेनिंग के बाद आपको ये सारा काम असाइन होने वाला है। तो काफी स्टूडेंट को डाउट होगा कि ये सब काम हम कैसे कर पाएंगे, तो टेंशन मत लेना, पहले आपको ट्रेनिंग मिलेगी, ट्रेनिंग के बाद आपको ये सब काम असाइन होने वाला है। बात करें आपके stipend के बारे में, आपको stipend मिलेगा कि नहीं मिलेगा McKinsey की तरफ से, तो डेफिनेटली आपको stipend भी मिलने वाला है McKinsey की तरफ से। कितना आपको stipend मिलने वाला है इन्होंने मेंशन नहीं करा हुआ है, लेकिन आपको stipend जरूर मिलेगा McKinsey की तरफ से, क्योंकि आपको बेंगलुरु लोकेशन में जाना पड़ेगा internship के लिए और आपको stipend ना मिले ऐसा हो नहीं सकता। तो stipend की चिंता मत करना, जब भी आपका इंटरव्यू होगा, आप टेस्ट क्लियर करोगे तो आपका इंटरव्यू होगा, उस इंटरव्यू के दौरान आपको आपके stipend के बारे में बता देंगे जितना भी आपको stipend मिलने वाला है। तो I hope आपको सबको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं आपको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का फॉर्म खुलने वाला है। यहाँ पर एक ऑप्शन होगा अप्लाई now वाला, उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद कुछ टाइप की विंडो खुलने वाली है। तो सबसे पहले आपको अपना रेज्यूमे अपलोड करना पड़ेगा ताकि जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन होगी ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो जाएगी, आपको फिलअप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो रेज्यूमे अपलोड करेगा। तो अपलोड करने के बाद कुछ टाइप का फॉर्म खुलने वाला है। पहले आपको एक चेकबॉक्स मिलेगा, उस पर क्लिक करेगा, टर्म एंड कंडीशन वाला। क्लिक करने के बाद आपको लोकेशन फिलअप करनी पड़ेगी। यहाँ आपको तीन लोकेशन मिलने वाली है, तीनों लोकेशन में आपको बेंगलुरु फिलअप करना पड़ेगा क्योंकि ये internship बेंगलुरु के लिए होने वाली है। बेंगलुरु के अलावा आपको और कोई ऑप्शन नहीं मिलने वाला। तो फर्स्ट को सेलेक्ट करेगा बेंगलुरु, सेकंड में भी आपको बेंगलुरु फिलअप करना है एंड थर्ड में भी आपको बेंगलुरु फिलअप करना है। देन इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है इन्फॉर्मेशन वाला। आपको अपनी इन्फॉर्मेशन फिलअप करनी पड़ेगी। आपका फर्स्ट नेम, आपका लास्ट नेम, आपका ईमेल एड्रेस, फोन नंबर, आपका जेंडर, आप मेल फीमेल है जो भी हो, आपको फिलअप करना पड़ेगा। इंडिया सेलेक्ट करिएगा, इंडिया वाला ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। देन आपकी सिटीजनशिप, आपका नेटिव लैंग्वेज, आपकी जो भी लैंग्वेज हो, आपको जो भी आती हो। देन इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है मोस्ट रिसेंट एम्प्लॉय वाला। आपने कभी internship करी है तो आप फिलअप कर सकते हैं, नहीं करी तो आपको सिंपली एनए फिलअप करना है। एनए फिलअप कर दिएगा कुछ तरीके से जैसे मैंने फिलअप करा है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन होगा मोस्ट रिसेंट टाइटल वाला, उसमें भी आपको एनए फिलअप करना है। एनए फिलअप कर दिएगा। उसके बाद ऑप्शन होगा यूआरएल वाला। आपको लिंक्डइन पर अकाउंट है, गिटहब पर अकाउंट है या आपको कोई पोर्टफोलियो है तो आप यहाँ फिलअप कर सकते हैं। है तो फिलअप कर दिएगा, फायदे में ही रहोगे, नहीं है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप छोड़ सकते हो। देन उसके बाद आपकी एजुकेशन, आप करंटली यूनिवर्सिटी में होंगे, कॉलेज में होंगे, आपको सिंपली यस पे क्लिक करना है। यस पे क्लिक करिएगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन होगा हाई लेवल एजुकेशन वाला। तो जरा इसको ढंग से देख लेगा, काफी स्टूडेंट को प्रॉब्लम भी आ रही है कि उनके कॉलेज का नाम लिस्ट में नहीं आ रहा, तो उसका भी हम सोल्यूशन देखने वाले हैं। आपने बी बी टेक करा है, इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद ऑप्शन होगा अंडर ग्रेड वाला, उस पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद अभी आपसे पूछेगा आपकी यूनिवर्सिटी का नाम, आपके स्कूल का नाम। अगर आपकी यूनिवर्सिटी का नाम लिस्ट में आता है तो अच्छी बात है, आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नहीं आता तो आपको सिंपली टाइप करना है, अदर टाइप करिएगा। मैं आपको फिलअप करके भी दिखा रहा हूँ ताकि आप लोगों को बाद में प्रॉब्लम ना हो। अदर्स क्लिक करेगा, आपको लिखता है इंडिया, अदर इंडिया फिलअप करिएगा, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। जो भी आपके कॉलेज का नाम होने वाला है आपको अदर्स में टाइप करना है। लेट अस सपोज कि आपके कॉलेज का नाम है एक्स वाई जेड, आपको उस तरह फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद जो भी आपकी डिग्री होने वाली है, आपने जो भी करा है आपको यहाँ फिलअप करना है। आपने बीटेक करा होगा तो आपको बीटेक वाला भी ऑप्शन मिल जाएगा। बीटेक फिलअप करेगा। फिलअप करने के बाद जो भी आपका डिसिप्लिन हो, मतलब जो भी आपकी ब्रांच हो, आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आप कंप्यूटर साइंस ब्रांच से तो आपको कंप्यूटर साइंस भी मिल जाएगा, या आप इलेक्ट्रिकल के हो, इलेक्ट्रॉनिक्स के हो, आपको सारे ऑप्शन मिलने वाले हैं। आप ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेगा। लेट अस सपोज के कंप्यूटर साइंस से हो तो कंप्यूटर साइंस टाइप करेगा, आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। सेलेक्ट करेगा। सेलेक्ट करने के बाद आपकी स्टार्टिंग डेट, आपने कब से इंजीनियरिंग स्टार्ट करी है, कब आपकी ग्रेजुएशन एंड होने वाली है, आपको फिलअप करनी पड़ेगी। फिलअप करेगा। फिलअप करने के बाद आपकी वर्क हिस्ट्री, आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेकबॉक्स वाला, उस पर क्लिक करेगा, आपको फिलअप करने की जरूरत नहीं है। देन उसका आपका पासवर्ड, आपको पासवर्ड डालना है। देन आपको कंफर्म पासवर्ड करना है। नीचे आइएगा, एक चेकबॉक्स वाला ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करिएगा। देन उसके बाद कुछ टाइप का फॉर्म खुलने वाला है, आपको यहाँ कुछ क्वेश्चन के आंसर करना पड़ेगा। आंसर करेगा, कुछ बेसिक क्वेश्चन होंगे। आंसर करने के बाद एक नीचे ऑप्शन होगा कंटिन्यू वाला, उस पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का फॉर्म खुलने वाला है। यहाँ आपको रिव्यू देखने को मिलेगा आपके एप्लीकेशन का। आपने जो भी फॉर्म फिलअप करा होगा एक बार चेकआउट करेगा, आपसे कोई गलती तो नहीं हुई। फिलअप करने के बाद नीचे आएगा, एक ऑप्शन होगा सबमिट वाला, उस पर क्लिक करेगा एंड आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। एंड उसके बाद एक मैसेज भी शो होने वाला है, your application was submitted. And आपके पास टेस्ट का मेल आने वाला है। एंड जो आपका टेस्ट होने वाला है वो हैकर रैंक के प्लेटफॉर्म पर होने वाला है। कुछ कोडिंग क्वेश्चन आएंगे, आपको सॉल्व करना पड़ेगा।
एग्जाम क्लियर करते हो तो आपको internship मिल सकती है McKinsey में। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इसके अलावा फिर भी कोई डाउट रहता है नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, टेलीग्राम पर मुझे मैसेज करेगा, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.